जय भोलेनाथ दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं कैसे हुआ नंदी जी का जन्म। भगवान शिव के वाहन नंदी जी की जन्म कथा। पुराण के अनुसार नंदी असल में शिलाद ऋषि के पुत्र थे और शिलाद ऋषि थे ब्रह्मचारी। अपने वंश को बचाने के लिए उन्होंने शिव की तपस्या की और भगवान शिव ने प्रसन्न होकर उन्हें पुत्र दिया। ऋषि शिलाद को नंदी एक खेत में मिले थे। एक दिन ऋषि शिलाद से मिलने दो सन्यासी आए। नंदी ने उनकी बहुत सेवा की, पर जाते वक्त दोनों सन्यासियों ने ऋषि शिलाद को दीर्घायु दी, नंदी को नहीं दिया। जब ऋषि शिलाद ने उनसे पूछा, तब सन्यासियों ने बताया कि आपके पुत्र की आयु बहुत कम है, इसलिए हमने इन्हें कोई आशीर्वाद नहीं दिया। ऋषि शिलाद परेशान हो गए। नंदी जी ने सन्यासियों की बात सुन ली थी और अपने पिता से कहा, आपने मुझे स्वयं भगवान शिव के आशीर्वाद से पाया है, तो मेरे इस जीवन की रक्षा भी भगवान शिव ही करेंगे। और ये कहकर नंदी शिव की तपस्या करने लगे। कठोर तपस्या के बाद जब शिव जी उनके सामने प्रकट हुए तो शिव जी के रूप को देखकर वह बहुत खुश हो गए। शिवजी बोले कि मांगो, क्या वर चाहिए तुम्हें? इस पर नंदी जी ने कहा कि मैं सदैव आपके साथ रहना चाहता हूँ। नंदी जी के प्रेम से भगवान शिव प्रसन्न हुए और नंदी जी को बैल का मुख देकर अपना वाहन बना लिया। यही वजह है कि भगवान शिव जी की आराधना से पूर्व उनके प्रिय नंदी जी की पूजा की जाती है। दोस्तों, अगर आप भोलेनाथ के सच्चे भक्त हो तो वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर दो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। भोलेनाथ आपकी सारी मनोकामना पूरी कर देंगे। प्रेम से बोलो जय भोलेनाथ जी की।